हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी को bishnu's garden में वेलकम करता हूँ। फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं आप, ये सूरजमुखी Sunflower बहुत ही खूबसूरती से खिला है। इसका केयर कैसे करते हैं वो हम आज आपको दिखाएंगे और फ्रेंड्स इसका बीज भी लगा के दिखाएंगे आपको फ्रेंड्स। सो आज का वीडियो बहुत ही बढ़िया होने वाला है दोस्तों, मिस मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। और फ्रेंड्स इसका जो बीज है ये देख रहे हैं आप, ऐसा बीज लेके हमने लगाया था ऑनलाइन से, फ्लिपकार्ट से लेके लगाया था। फ्लिपकार्ट में आप एरो सीड कॉम्बो सर्च कीजिएगा, वैसे हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप जाके परचेज कर सकते हैं। ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे लगभग दस सीड दिया गया है, sunflower के बीज दस बीज दिया गया है। तो इस बीज को हमने लगाया था दो महीने पहले और दो महीने में देखिए ये फूल दे चुका है। दोस्तों अगर आप ऐसे ही खूबसूरत फूल पाना चाहते हैं तो ऑनलाइन से परचेज कीजिए और लगाइए अपने गार्डन में। चलिए हम इसका थोड़ा केयर करते हैं। तो हम आज इसमें खाद डालने वाले हैं, गाय का गोबर जो होते हैं वो खाद डालने वाले हैं दोस्तों। दोस्तों ये पंद्रह से बीस दिन तक ऐसा ही खिलता ही रहता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। और इसका ये देखिए दोस्तों, हम यहाँ से साइड से करीबन इतना थोड़ा गैप रख के यहाँ से हमने खुदाई किया है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम सबसे पहले यहाँ ऐसे पत्थर हम रख लेते हैं। ये देखिए ऐसे राउंड करके रख दीजिएगा। इसके जो जड़ें होते हैं बहुत ही ज़्यादा फैलते हैं और हमारे यहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश होता है और हवाएं भी बहुत ज़्यादा चलती है। सो हमें यहाँ नीचे बहुत मजबूती देना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। ये हो गया देखिए। इसके बाद हम डालने वाले हैं यहाँ पे गोबर, ये गाय का गोबर है, अभी हम डालेंगे इसके ऊपर। दोस्तों गाय का गोबर में बहुत ही ज़्यादा पोषक तत्व पाया जाता है और ये पौधे के लिए बहुत ही अच्छा है। पौधे बहुत ही तेज़ी से ग्रो करते हैं और फ्लावरिंग भी बढ़िया देते हैं दोस्तों। दोस्तों पौधा कोई भी हो, हम नीचे अगर अच्छी तरह से इसे पोषक तत्व देंगे, इसे विटामिन देंगे, तो इसका केयर करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग देता है दोस्तों और पौधे के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके बाद दोस्तों ये मिट्टी डालना है, ऊपर से आप मिट्टी डाल दीजिएगा ऐसे। और फ्रेंड्स ये देख रहे हैं आप, ये पौधे के नीचे हमने एक बेम्बू से हमने बांधा है यहाँ, क्योंकि कुछ दिन पहले हमारे यहाँ बहुत ही तेज़ हवाएं चली थी, सो हमारे पौधे को लगभग गिरा ही दिया था, सो हमने ऐसा बांध दिया था। दोस्तों बारिश के बाद नीचे मिट्टी गीला हो जाता है और हमें क्या करना है, उसी टाइम बेम्बू की मदद से हो या लकड़ी की मदद से इसे बांध के ऐसे बांध देना पड़ता है दोस्तों। फ्रेंड्स हमने नीचे अच्छी तरह से देखभाल कर ली है। और फ्रेंड्स और ये हमारा जो Sunflower है ये देख रहे हैं आप, बहुत ही बड़ा है और अभी सिर्फ यहाँ एक ही फूल खिला है दोस्तों और ज़्यादा ब्रांचेस भी नहीं है।
लेकिन बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों। और मैं क्या करूँगा, ये जब खिल के सूख जाने के बाद ऊपर से मैं इसे कट कर दूंगा और देखते हैं इसके बाद ब्रांचेस निकल सकते हैं। चलिए दोस्तों, अभी हम इसका बीज जो लगाते हैं, और ये बीज हमने लिया है ऑनलाइन से, फ्लिपकार्ट से परचेस किया है दोस्तों। हमने जो हमारा जो खिला हुआ Sunflower है वो हमने दो महीने पहले बीज लेके लगाया था और दो महीने में ही फूल दिया है दोस्तों। और हम अभी नया बीज लगाने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ कई दिनों से बारिश का मौसम चल रहा है और ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये जो गोबर है और यहाँ मिट्टी, ये हमने लिया है गाय का गोबर, इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ मिट्टी थोड़ा गीला है, फिर भी कोई बात नहीं, हो जाएगा। फ्रेंड्स, हम सूरजमुखी का जो बीज है वो हम फरवरी महीना से लगा सकते हैं फ्रेंड्स। और अभी मई स्टार्ट हो चुका है, आप जून तक भी लगा सकते हैं दोस्तों। इसका जो बीज है आप लगाइए और सिर्फ दो महीने के अंदर ही आप फूल पा सकेंगे दोस्तों। फ्रेंड्स, अभी मई चल रहा है, सो अभी हम लगाएंगे तो हमारा ये जो जून जुलाई जुलाई महीने में हमारा ये पौधा फूल दे देगा दोस्तों। फ्रेंड्स, आप बीज को किसी गमले में भी लगा सकते हैं। बाद में ये जब अंकुरित होने के बाद बेबी पौधा को आप दूसरी जगह लेके लगा सकेंगे। और एक बात है फ्रेंड्स, बीज लगाते समय आप किसी जहाँ ऐसी जगह लगाइए जहाँ धूप पड़ती हो दोस्तों, जहाँ धूप मिलती हो इसे, जहाँ धूप नहीं वहाँ Sunflower नहीं, नाम ही Sunflower है दोस्तों, सो इसे धूप मिलना बहुत ही ज़रूरी है। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ बारिश का समय चल रहा है, सो अभी हम यहाँ पानी नहीं देंगे। आप बीज लगाने के बाद हर शाम को डेली पानी दीजिएगा और देखिएगा बहुत ही जल्दी ये पौधा ग्रो करेगा। और फ्रेंड्स, ये हमारा बहुत ही खूबसूरत ये सूरजमुखी का फूल बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, ये देखिए। और ये बहुत सारे वैरायटीज़ में पाए जाते हैं और हमारे हमने जो पाया है, हमें जो मिला है वो भी बहुत ही सुंदर है। फ्रेंड्स, पानी के बारे में बोल रहा था, बीज लगाने के बाद हमें डेली पानी देना है और पौधा थोड़ा बड़ा होने के बाद इसका जो ब्रांचेस निकलने के बाद हमें थोड़ा पानी कम कर देना है। सो ये पानी के ऊपर दोस्तों ये चीज़ ख्याल करिएगा, इसके जो ब्रांचेस निकलने के बाद ज़्यादा पानी देंगे तो इसे इन्फेक्शन होने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है दोस्तों। सो अभी बेस्ट समय है दोस्तों, ये Sunflower को आप बीज लगाइए और गर्मी के मौसम में बढ़िया फूल पाइए, बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों।
दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। नए व्यूअर्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching, bye.